नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता और आप देख रहे हैं Article19 India. हर साल 20 करोड़ रोजगार देने का वादा रहा हो या फिर 2024 तक देश की जीडीपी को 5 ट्रिलियन तक पहुंचाने का वादा रहा हो, सरकार के ये सारे के सारे वादे जुमले साबित हुए हैं। लेकिन अब एक और अभियान पर मोदी सरकार विफल नजर आ रही है और वो है स्वच्छ भारत अभियान। मोदी सरकार गांव-गांव में टॉयलेट की सुविधा देने की बात तो कर रही है, लेकिन देश की अदालतों में ही टॉयलेट नहीं है। जी हां, आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि देश की तमाम अदालतों में महिलाओं के लिए अलग से टॉयलेट ही नहीं है और जिन गिनी चुनी अदालतों में महिलाओं के लिए अलग से टॉयलेट की सुविधा है उन पर ताला लगा हुआ। जब इस बात की जानकारी सीजेआई को हुई तो वो बिफर गए और तुरंत हाई कोर्ट को फोन करवाया। स्वच्छ भारत अभियान चलाने वाली मोदी सरकार के राज में अदालतों में टॉयलेट की क्या स्थिति है उस पर भी बात करेंगे। फिलहाल उस मामले को जान लीजिए जिसकी जानकारी होते ही सीजेआई को गुस्सा आ गया और उन्होंने रजिस्ट्रार को फोन लगवा दिया। हुआ यूं कि सुप्रीम कोर्ट में 21 अप्रैल को एक वकील ने अर्जी लगाई जिसमें बताया कि तमिलनाडु के ऊटी में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो महिला टॉयलेट है वो सील है, इससे महिलाएं परेशान हैं। हाई कोर्ट के एक आदेश के बाद से टॉयलेट बंद चल रहा है। वकील की बात सुनकर चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि मुझे डिस्ट्रिक्ट जज से बात करने दीजिए। इसके साथ ही सीजेआई ने यह भी कहा कि हम इस मामले को 28 अप्रैल या फिर 24 अप्रैल को ही सुनेंगे। इसके बाद सीजेआई ने कोर्ट स्टाफ से कहा कि हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल को फोन मिलाइए, वो आपको कारण बताएंगे कि महिला टॉयलेट क्यों बंद किया गया है। एक कोर्ट का मामला सीजेआई के संज्ञान में आया तो अब उम्मीद है इस पर जल्दी काम होगा। लेकिन चिंता का विषय ये है कि देश की तमाम अदालतें तो ऐसी हैं जहां महिलाओं के लिए अलग से टॉयलेट ही नहीं है, जबकि सरकार गांव-गांव में टॉयलेट बनवाने की बात कहती है। अदालतों में ये हाल तब है जब सुप्रीम कोर्ट लगातार न्यायालय परिसर में महिलाओं के लिए अलग टॉयलेट का इंतजाम करने को कहता रहा है। आंकड़ों पर गौर करें तो देश भर के एक चौथाई से ज्यादा कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस ऐसे हैं जिनमें महिलाओं के लिए अलग से टॉयलेट ही नहीं है। वो आंकड़े खुद सरकार की तरफ से राज्यसभा में दिए गए हैं। बता दें कि दिसंबर 2022 में केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने राज्यसभा में बताया था कि देश भर के 26% अदालतों में महिलाओं के लिए अलग टॉयलेट नहीं है। दरअसल रिजिजू ने ये आंकड़े राज्यसभा सांसद एस निरंजन रेड्डी के सवाल पर दिए थे। रेड्डी ने सरकार से पूछा था कि क्या उन्हें जानकारी है कि जिला स्तर की ज्यादातर अदालतों में महिलाओं के लिए अलग टॉयलेट है ही नहीं और इसकी वजह से कितनी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। रिजिजू ने बताया था कि National Institute of Ranking Framework ने ऐसा कोई डेटा तैयार नहीं किया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री ने कोर्ट में सुविधाओं को लेकर एक डेटा तैयार किया है जिसके मुताबिक देश के 26% कोर्ट कॉम्प्लेक्स में लेडीज टॉयलेट नहीं है। मतलब एक चौथाई से ज्यादा अदालतों में लेडीज टॉयलेट है ही नहीं।
केंद्र सरकार ने दलील दी कि न्यायपालिका से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर की प्राथमिक जिम्मेदारी राज्य सरकार की है। अपने जवाब के साथ ही रिजिजू ने राज्य सरकारों की जिम्मेदारी बताकर बहुत ही चालाकी से अपना पल्ला झाड़ लिया। इसके साथ ही रिजिजू ने यह भी बताया था कि इसके लिए 9000 करोड़ का भारी भरकम बजट है, जिसमें से 5307 करोड़ रुपए केंद्र सरकार दे रही है। ऐसे में सवाल तो बनता है कि ये पैसा आखिर जा कहाँ रहा है, क्योंकि सरकार के ही मुताबिक उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से एक योजना चल रही है जिसकी अवधि 2021 से 24 से बढ़ाकर 25-26 तक कर दी गई है। यानी 30 सालों में भी देश की 26% अदालतों में महिलाओं के लिए टॉयलेट बन ही नहीं पाए, जबकि मोदी सरकार 9 साल से स्वच्छ भारत अभियान चला रही है, सड़कों और चौराहों पर टॉयलेट बनाने का दावा करती है, लेकिन देश की जिला अदालतों में महिलाओं को टॉयलेट इस्तेमाल करने के लिए भटकना पड़ता है। हालांकि गांव में कितने शौचालय बन पा रहे हैं, शौचालय के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति हो रही है, कितना झोलझाल हो रहा है, इसकी खबरें भी सामने आती रहती हैं। फिलहाल कोर्ट की बात करते हैं, क्योंकि इससे पता चलता है कि जब अदालतों में ही शौचालय की व्यवस्था नहीं हो पा रही है तो देश में कैसे होगी। कुछ वक्त पहले ही जुडिशियल रिफॉर्म पर काम करने वाले थिंक टैंक विधि ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में टॉयलेट को लेकर एक सर्वे किया था, जिसमें चौंकाने वाली बातें सामने आई थी। विधि की रिपोर्ट के मुताबिक देश भर के 665 डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में से 100 से ज्यादा ऐसे थे जिनमें महिला टॉयलेट था ही नहीं, और जिनमें था उनमें से भी महज 40% ही संचालित थे। मतलब जिन अदालतों में महिलाओं के लिए टॉयलेट बने भी हैं उनमें भी आधे से ज्यादा टॉयलेट की हालत ऐसी नहीं है जिनका इस्तेमाल किया जा सके। विधि की रिपोर्ट में सबसे खराब हालत गोवा, झारखंड, उत्तर प्रदेश और मिजोरम की अदालतों की है। इन राज्यों के कोर्ट कॉम्प्लेक्स में ज्यादातर महिला टॉयलेट संचालित ही नहीं थे। ऐसे में सवाल तो बनता है कि 9000 करोड़ का बजट, जिसमें से आधे से ज्यादा यानी 5307 करोड़ केंद्र सरकार दे रही है, तो वो पैसा जा कहां रहा है? हकीकत ये है कि टॉयलेट है ही नहीं और जहां है वहां बंद पड़े हैं। तो क्या ये बजट सिर्फ कागजों की शोभा बढ़ा रहा है या इसका हकीकत से कोई वास्ता भी है? वैसे तो सरकार महिलाओं के लिए उज्ज्वला योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला हेल्पलाइन, सखी निवास, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना जैसी तमाम योजनाएं चला रही है, लेकिन कोर्ट में शौचालयों की ये स्थिति देखकर सवाल तो बनता है कि क्या वाकई सरकार को महिलाओं की चिंता है? इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।